क्वेश्चन नंबर 2 देखेंगे अब इसका। देखिए क्या कहता है, इन फिगर, फिगर अपने को गिवन है, if TP and TQ are two tangents. देखो TP, ये जो TP है और TQ है, ये दोनों क्या है, दोनों टेंजेंट हैं। टू ए सर्कल, एक सर्कल पे दोनों टेंजेंट है विद सेंटर O, जिस सर्कल का सेंटर क्या है भाई, O है। सो that POQ 110 है, ये 110 डिग्री का है। POQ angle कितना है, 110 डिग्री का है। Then PTQ is equal to PTQ, ये अपने को फाइंड आउट करना है भाई, ये अपने को बताना है और ये ऑप्शंस हमें दिए गए हैं, इनको टिक करना है। देखिए इसका सॉल्यूशन जो है, हमें सॉल्यूशन देखेंगे इसका। तो यहाँ पे अगर बात देखें तो ये देखो एक साइड, ये दो, ये तीन और ये चौथी TQ हो गई, चार साइड है। It means ये क्या है, क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। और क्वाड्रिलेटरल के ये जो एंगल्स हैं, इन सब एंगल्स का सम, चारों एंगल्स का सम कितना होता है भाई, 360 डिग्री, है ना। और हमें ये फाइंड आउट करना है, हमें ये भी गिवन है कि TP और TQ क्या है, दोनों टेंजेंट हैं। और यहां से देखिए तो ये सेंटर है, तो ये इस पे 90 डिग्री का एंगल बनाएगा भाई, ये रेडियस इस पे टेंजेंट पे क्या बनाएगी, 90 डिग्री का एंगल, और ये भी यहाँ भी क्या बनेगा, 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है। हमें पता है यहाँ पे क्या कि OP जो है वो परपेंडिकुलर है किस पे, TP पे, एंड OQ जो है वो भी परपेंडिकुलर है किसके, TQ के, ठीक है। ये TQ के है और ये TP के। अब हमें ये एंगल फाइंड आउट करना है, तो we know that, हम क्या जानते हैं कि चारों एंगल्स का सम जो है वो कितना होता है, 360 डिग्री, है ना, क्वाड्रिलेटरल में। तो बोले इन क्वाड्रिलेटरल कौन सी, POQT में, POQT में बात करें तो एंगल लिख लेते हैं भाई, angle POQ plus angle OQT plus angle QTP, या इसको आप लिख लें, ये जो इसने फाइंड आउट करवाया है तो PTQ ही लिख लें। देखिए एक ही बात है, वो तो एंगल बीच में रखना होता है जो हमें फाइंड आउट करना होता है ना। इसको चाहे PTQ लिख दें, चाहे QTP लिख दें, एक ही बात है वो तो, बट ये निकलवाया है तो हम यही लिख लेते हैं इसको, प्लस और इसको लिख दें एंगल TPO, ये वाला angle is equal to 360 degree भाई। अब यहाँ पे बात करें तो POQ कितना है, POQ हमें दिया है 110। इसकी बात करें OQT की तो ये 90 डिग्री है भाई, होता है ये रेडियस टेंजेंट पे 90 डिग्री।
और प्लस PTQ की बात करें तो ये फाइंड आउट करना है, तो PTQ plus TPO ये 90 degree is equal to 360 degree. यहाँ पे बात करें तो ये कितना हो गया भाई, 110 और 90 कितने हो गए, 200 और ये 90, 290 हो गया भाई। तो 290 उधर जाके सब्ट्रैक्ट कर देंगे, 360 में से क्या कर देंगे, 290 सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो कितना बच गया भाई यहाँ 70 डिग्री बच गया। कितना बच गया, 70 डिग्री। तो देखिए इसमें कौन सा ऑप्शन है, ये है 70 डिग्री, ऑप्शन बी को टिक कर देंगे और इसको आपको सोल्व भी करके दिखा देना है, ठीक है भाई, ताकि ये नहीं लगे कि आपने ये चीटिंग से किया है।